हेलो एवरीवन, नमस्ते। तो गाइस आज यहाँ पे जो रीडिंग मैं करने जा रही हूँ उसका टॉपिक है who can't stop thinking of you. So guys यहाँ पे मैं उस इंसान के बारे में सारी डिटेल्स आपको दूँगी जो कि कंटिन्यूसली आपके बारे में सोच रहा है या सोच रही है एंड वो आपके बारे में क्यों सोचना बंद कर नहीं पा रहे हैं, उसका रीज़न क्या है वो भी मैं यहाँ पे आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो गाइज़ ये जो रीडिंग यहाँ पे मैं कर रही हूँ ये Timeless है, general reading भी है और ये फॉर बोथ मेल्स और फीमेल्स हर किसी के लिए है। और मेरे जितने भी Readings होते हैं ना गाइज़ सारे ही Timeless होते हैं और general reading भी होते हैं। तो आप लोग जब भी चाहो मेरी जिस भी रीडिंग को रेफ़र कर सकते हो अकॉर्डिंग टू योर प्रॉब्लम्स और गाइस आप लोगों को आपका सोल्यूशन मिल जाएगा और मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहती है और आगे भी रहेगी। तो आप लोग भी थोड़ा सपोर्ट दिखाना और जितना ज़्यादा हो सके ना आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना गाइस, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा और मैं भी ढेर सारे न्यू न्यू टॉपिक्स के ऊपर Readings कर पाऊँगी एंड आप लोगों की लाइफ में एक छोटी सी प्यारी सी हेल्प ला पाऊँगी गाइस। तो पहले तो हम आपके कार्ड्स देख लेते हैं और जानते हैं कि वो इंसान कौन है जो कि आपके बारे में कंटिन्यूसली सोचता ही जा रहा है। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख पा रहे हो सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है इन रिवर्स में, ठीक है। तो गाइज़ ये जो भी बंदा या बंदी है जो कि कंटिन्यूसली आपके बारे में सोच रहे हैं, लगातार आपको याद कर रहे हैं, वो एक एयर साइन के पर्सन ही हो सकते हैं, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, ठीक है। और गाइज़ ये जो भी इंसान है ना वो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स में घिरे हुए हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स गाइस, उनके करियर से रिलेटेड या फिर उनके पर्सनल लाइफ से रिलेटेड। लेकिन यहाँ पे ये इंसान ऐसे एक जगह पे ट्रैप्ड है जहाँ से ये चाह कर भी उस प्रॉब्लम का सामना नहीं कर पा रहा है। ये भाग रहा है, दौड़ रहा है, भाग रहा है, एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन चाहता है लेकिन नहीं पा रहा है, वो सोल्यूशन उसे चाहिए। और गाइस ये अपने पास्ट में ही स्टक है। मुझे यहाँ पे ऐसा ही दिख रहा है जैसे कि कोई एक इमोशनल बैगेज है इसके मन में, शायद इसने अननोइंगली आपके साथ कुछ गलत कर दिया है, जानबूझ के नहीं गाइस, लेकिन अननोइंगली इसने आपके साथ शायद कुछ ना कुछ गलत करा है या फिर आपको कुछ खरी खोटी सुना दिया है और अभी इसे वो चीज़ रियलाइज़ हो रहा है कि उसने कितनी बड़ी गलती करी है और अभी ये उस गलती का पछतावा उसे हो रहा है एंड ही और she really wants to come towards you, आपके पास आना चाहते हैं वो और एक माफ़ी के साथ आना चाहते हैं। ये एक सिचुएशन हो गया गाइस। यहाँ पे दूसरा सिचुएशन मुझे ये दिख रहा है दैट ये इंसान जो भी है ना, ये एक ऐसे सिचुएशन में बंधा हुआ है जहाँ पे कि इसे पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ को एक्सपीरियंस ये कर रहा है या कर रही है। मतलब एक काला साया कह लो उसको हॉन्ट कर रहा है या कर रही है। And because of that reason ये चाह कर भी उस साय से बच नहीं पा रहा है। ये सिर्फ भाग रहा है इस जगह उस जगह, इधर उधर भाग रहा है। कई जगहों पे इसने मन्नतें मांग चुकी है लेकिन कुछ नहीं हो रहा है। लेकिन गाइस इसे कहीं से आपके बारे में पता चल रहा है दैट आइदर आप उसकी हेल्प कर सकते हो या फिर आप उस काले साए कह लो या वो ब्लैक एंटिटी को आप जानते हो एंड आप ही उसे इसकी लाइफ से हटवा सकते हो। And because of these two reasons ये आपके बारे में कंटिन्यूसली सोच रहा है ये इंसान। ठीक है गाइस, वो रीज़न आपको समझ में आ गया। आइदर ये इंसान ने आपके साथ कभी कुछ गलत करा है अननोइंगली या फिर ये इंसान के साथ कुछ गलत हो रहा है एंड इसे पता चल रहा है कि सिर्फ आप ही एक ऐसे इंसान हो जो कि इसे सारे प्रॉब्लम से मुक्ति दे सकता है या फिर मुक्ति दे सकती है गाइस। तो यहाँ पे मैंने कुछ एक्स्ट्रा कार्ड्स भी निकाल लिए हैं ताकि आपको प्रॉपर इन्फो मिल जाए कि ये बंदा या बंदी कौन है। तो गाइस ये स्ट्रेंजर है, ठीक है। अगर आप इनसे मिल भी चुके हो स्टिल आपको याद नहीं होगा कि ये इंसान एक्चुअल में कौन है, लेकिन वो आपके पास आना चाहते हैं, आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, आपकी हेल्प करना चाहते हैं। एंड uh, एक चीज़ मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ दैट सरप्राइजिंगली ये इंसान आपके लाइफ में सडन आ जाएंगे, ठीक है। आइदर ये आपसे माफ़ी मांगेंगे या फिर ये आपको एक हेल्प के लिए गुहार करेंगे दैट प्लीज़ मेरी हेल्प कर दो, uh, मैं एक हॉन्टेड सिचुएशन में फंसा हुआ हूँ या फंसी हुई हूँ एंड सिर्फ तुम हो जो कि मुझे हेल्प कर सकते हो। एंड आप उसे बोलोगे कि मैं कैसे हेल्प कर सकता हूँ या मैं कैसे हेल्प कर सकती हूँ, लेकिन गाइस वो जो साया है उसे आप जानते हो, इसीलिए आप उनकी हेल्प कर सकते हो। एंड ये जो भी इंसान है ना, ये जो स्ट्रेंजर है, ये आपके घर आ जाएंगे, आपकी हेल्प वो चाहते हैं या फिर वो आपको सॉरी बोलेंगे। तो गाइस कुछ फीचर्स मैं बता देती हूँ ताकि आपको पता चल सके कि ये बंदा या बंदी कौन है। फैमिली पर्सन है, उनके लिए फैमिली बहुत ज़्यादा मैटर करता है। एडवेंचरस इंसान भी हैं, बहुत सारे रिस्की एडवेंचर ट्रिप्स पे ये बंदा या बंदी कह लो ये जा चुके हैं। अपनी लाइफ को फुल्ली इंजॉय करना इन्हें पसंद है। पैशनेट इंसान है गाइस, ठीक है। मीन्स घरेलू इंसान भी है एंड पैशनेट इंसान भी है, एक प्रॉपर कॉम्बिनेशन पैक है ये। और मजाक करना इसे बहुत ज़्यादा पसंद है। शायद मजाक मजाक में इसने कभी आपका दिल दुखाया होगा, कहीं आप इसे ट्रैवलिंग के दौरान आप इसे मिले हुए होगे एंड इसी के कारण वो आपके पास आना चाहता है या आना चाहती है एक सॉरी के साथ, क्योंकि ये रातों को सो नहीं पा रहा है या सो नहीं पा रही है बिकॉज इसने आपका दिल दुखाया है। ये एक रीज़न है। दूसरा है दैट जो ये काला साया को ये स्ट्रेंजर एक्सपीरियंस कर रहा है, देख रहा है, वो काला साया को आप जानते हो एंड आप ही उसे मुक्ति दिलवा सकते हो, ठीक है। कुछ अधूरे काम हो सकते हैं उस काले साये का जो कि आप पूरे कर सकते हो गाइस। इसीलिए ये स्ट्रेंजर आपके पास बहुत जल्दी आने जा रहा है आपकी हेल्प मांगने के लिए, ठीक है गाइस। तो कोई भी सिचुएशन आपको रेजोनेट कर सकता है, जो रेजोनेट करता है आप उस हिसाब से इस रीडिंग को ले, ले सकते हो, ठीक है गाइस। तो गाइस ये था रीडिंग आप लोगों के लिए। तो अगर आप लोगों को मेरी जो Readings होता है वो रेजोनेट करते हैं या फिर आप लोगों को सुनना ही अच्छा लगता है गाइस, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो, शेयर भी कर सकते हो अपने फैमिली फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ। तो गाइस सपोर्ट दिखाओ और मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहेगी। So take care and be safe, love you all, thank you, bye.